स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल lost study पर। दोस्तों, आज की इस video से हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर सिक्स, जो कि है Triangles. Triangles एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे पहले हमने क्लास टेंथ के फोर चैप्टर्स पूरी तरह से कंप्लीट कर लिए हैं और अगर अभी तक आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। तो अगर आपको Triangles चैप्टर में कुछ भी नहीं आता होगा तो इस video को देखने के बाद आपको ट्रायंगल की एक बेसिक सी नॉलेज हो जाएगी। तो क्या-क्या सीखने वाले हैं हम इस चैप्टर में। इस चैप्टर में हम पहले जानेंगे कि ट्रायंगल क्या होता है, फिर हम देखेंगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ अ ट्रायंगल, फिर हम जानेंगे कि ट्रायंगल कितने प्रकार के होते हैं, टाइप्स ऑफ अ ट्रायंगल, फिर लास्ट में हम देखेंगे ट्रायंगल की दो मेन प्रॉपर्टीज जिसे हम कहते हैं congruency और सिमिलरिटी। क्लास टेंथ Triangles में हमें सिमिलरिटी को पढ़ना है तो सिमिलरिटी हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो दोस्तों आइए सबसे पहले देखते हैं कि ट्रायंगल होता क्या है। ट्रायंगल, ट्रायंगल क्या होता है, आइए बिल्कुल ही सिंपल सी लैंग्वेज में समझते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है थ्री साइड्स क्लोज्ड फिगर। तीन साइड से बने किसी भी क्लोज्ड फिगर को हम ट्रायंगल कहेंगे। ऐसा ज्योमेट्रिकल फिगर जिसमें तीन साइड्स होती हैं उसी फिगर को हम कहते हैं ट्रायंगल। जैसे कि यह एक फिगर है जिसमें तीन साइड्स हैं और उन तीनों साइड से एक क्लोज्ड फिगर है, तो हम कहेंगे कि यह एक ट्रायंगल होगा। उसी प्रकार यह भी एक ट्रायंगल है क्योंकि इसमें भी तीन साइड्स हैं और उन तीनों साइड से एक बंद आकृति बन रही है, तो यह भी हमारा एक ट्रायंगल होगा। अब आप मुझे बताइए कि क्या यह एक ट्रायंगल होगा? यह एक ट्रायंगल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इस फिगर में तीन लाइंस तो हैं, तीन साइड्स तो हैं, लेकिन उन तीनों साइड से एक क्लोज्ड फिगर नहीं बन रहा है, एक बंद आकृति नहीं बन रही, तो हम कह सकते हैं कि यह ट्रायंगल नहीं होगा। तो कोई भी फिगर ट्रायंगल तब कहलाएगा जब वह दो बातों का पालन करेगा। पहली बात कि उस फिगर में तीन साइड्स होनी चाहिए, उस फिगर में सिर्फ तीन ही साइड्स होनी चाहिए, ना ही तीन से ज़्यादा और ना ही तीन से कम। एग्जैक्टली अगर तीन साइड्स हैं तो हम कहेंगे कि वह एक ट्रायंगल होगा। और दूसरी बात यह है कि वह एक क्लोज्ड फिगर होना चाहिए, कुछ इस तरह का फिगर होना चाहिए। अगर कुछ इस तरह का फिगर है तो वह ट्रायंगल नहीं कहलाएगा। तो ट्रायंगल क्या होता है हमने जान लिया है। अब आइए देखते हैं properties of a triangle. Properties of a triangle, triangles की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। आइए देखते हैं कि किसी भी ट्रायंगल की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज होती हैं। किसी भी ट्रायंगल की सबसे पहली प्रॉपर्टी ये होती है कि किसी भी ट्रायंगल में तीन साइड्स होती हैं। और अगर आप इस फिगर को ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि इस फिगर में तीन एंगल्स भी बन रहे हैं। एक है एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी। तो हम कह सकते हैं किसी भी ट्रायंगल में तीन एंगल्स भी बनते हैं और किसी भी ट्रायंगल में तीन वर्टिसेस होते हैं।
तो पहली प्रॉपर्टी तो ये किसी ट्रायंगल की यह हो गई कि उस ट्रायंगल में तीन साइड्स होती हैं, किसी भी ट्रायंगल में तीन एंगल्स बनते हैं और तीन वर्टिसेस भी होती हैं। दूसरी प्रॉपर्टी है कि किसी भी ट्रायंगल के अगर हम तीनों एंगल्स का सम करते हैं, जैसे कि इस ट्रायंगल में तीन एंगल्स हैं, एक है एंगल ए, दूसरा है एंगल बी और तीसरा है एंगल सी। और अगर इस ट्रायंगल के हम एंगल्स का सम कर दें, angle A plus angle B plus angle C, तो यह 180 डिग्री 180 डिग्री के इक्वल होता है। किसी भी ट्रायंगल में तीनों एंगल्स का जो सम होता है वह 180 डिग्री के इक्वल होता है। यह हो गई दूसरी प्रॉपर्टी, जिसे हम एंगल सम प्रॉपर्टी भी कहते हैं। इसी प्रॉपर्टी को हम एंगल सम प्रॉपर्टी भी कहते हैं कि अगर किसी ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम कर दिया जाए तो वह 180 डिग्री के इक्वल होता है। तीसरी प्रॉपर्टी क्या है? किसी भी ट्रायंगल की जो तीसरी प्रॉपर्टी है कि अगर किसी भी ट्रायंगल्स के हम दो साइड्स का सम करते हैं तो वह तीसरी साइड से बड़ा आता है। तो हम कह सकते हैं the sum of the sum of two sides the sum of two sides of triangle is greater is greater than third side. इसका क्या मतलब है कि अगर किसी ट्रायंगल में हम दो साइड्स का सम करते हैं तो वह तीसरी साइड के से बड़ा आता है, तभी ट्रायंगल बनेगा। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि मान लेते हैं यह एक ट्रायंगल है जिसकी साइड्स हैं, एक साइड दो सेंटीमीटर है, दूसरी साइड है हमारी तीन सेंटीमीटर और चौथी साइड है चार सेंटीमीटर। तो अब हमें बताना है कि क्या इन साइड से कोई ट्रायंगल बनेगा। आइए देखते हैं, दोनों साइड्स का सम करते हैं और अगर तीसरी साइड से बड़ा आता है तो हम यह कह सकते हैं कि इन साइड से एक ट्रायंगल बन सकता है। जैसे कि अगर हम फोर और टू को जोड़ें तो आप देख सकते हैं फोर और टू सिक्स होता है जो कि थ्री से बड़ा आ रहा है। उसी प्रकार अगर हम टू और थ्री को ऐड करते हैं तो टू और थ्री फाइव होता है जो कि फोर से बड़ा आ रहा है। उसी प्रकार अगर हम फोर और थ्री को ऐड करें तो वह टू से बड़ा आता है। तो हम कह सकते हैं इन साइड से एक ट्रायंगल बनेगा। लेकिन अगर वहीं ये साइड्स बदल जाएं, जैसे कि अगर हम कोई दूसरा एग्जाम्पल लें, हमने एक दूसरा ट्रायंगल ले लिया जिसकी साइड्स हैं, एक साइड है वन सेंटीमीटर, दूसरी साइड है टू सेंटीमीटर और तीसरी साइड है फोर सेंटीमीटर। तो क्या इस साइड से कोई ट्रायंगल बनेगा? आइए देखते हैं। देखिए अगर वन और टू को हम ऐड करते हैं तो वह फोर से बड़ा नहीं आ रहा है, तो वन और टू थ्री होता है जो कि फोर से छोटा है, तो हम कह सकते हैं कि इन साइड से कोई भी ट्रायंगल नहीं होगा। तो तीसरी प्रॉपर्टी यह है कि किसी भी ट्रायंगल में अगर हम दोनों साइड्स को जोड़ते हैं तो वह हमेशा ही तीसरी साइड से बड़ा आना चाहिए, तभी जो है ट्रायंगल बन सकता है।
अगली प्रॉपर्टी है, मान लेते हैं कि यह एक ट्रायंगल है
ए बी सी। किसी भी ट्रायंगल के तीन एंगल्स होते हैं, angle A, angle B, angle C.
लेकिन किसी भी ट्रायंगल की सिर्फ इंटीरियर एंगल्स ही नहीं होते हैं। अगर हम इनकी साइड्स को प्रोड्यूस करें, इनकी साइड को अगर हम बढ़ा दें तो हम पाएंगे कि इनके एक्सटीरियर एंगल भी होते हैं। तो अगली प्रॉपर्टी क्या होती है, मान लेते हैं कि यह एंगल वन है, यह एंगल टू है और यह है एंगल थ्री। तो अगली प्रॉपर्टी के अनुसार angle one is equal to angle two plus angle three. अगली प्रॉपर्टी क्या होती है कि अगर हम एक्सटीरियर एंगल को लिख लें तो एक्सटीरियर एंगल जो होता है उसके बगल वाले एंगल को अगर हम छोड़ दें, बाकी दो एंगल्स के सम के इक्वल होता है। Angle one is equal to angle two plus angle three. तो यही थी कुछ triangles की प्रॉपर्टीज़ जिन्हें आपको जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं प्रॉपर्टीज़ से बहुत से क्वेश्चंस बनते हैं। अब आइए देखते हैं कि types of triangles. Types of a triangle, triangles के प्रकार। triangles को दो तरह से क्लासीफाई किया गया है, पहला है साइड्स के बेस पर और दूसरा है एंगल्स के बेस पर। सबसे पहले आइए देखते हैं साइड्स के बेस पर, भुजाओं के आधार पर। तो भुजाओं के आधार पर जो triangles है उन्हें तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें सबसे पहला आता है हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसे हम कहते हैं समबाहु त्रिभुज। इक्विलेटरल ट्रायंगल एक ऐसा ट्रायंगल होता है जिसमें सभी साइड्स इक्वल होती हैं, ऑल साइड्स इक्वल होती हैं। जैसे कि यहाँ पर एक ट्रायंगल हमने बनाया है ए बी सी। आप इस ट्रायंगल में देख सकते हैं सभी साइड्स जो हैं वह इक्वल हैं। ए बी भी ए है, बी सी भी ए है और ए सी भी ए है। तो इस प्रकार का ट्रायंगल को हम इक्विलेटरल ट्रायंगल कहते हैं जिसमें सभी साइड्स इक्वल होती है। अगला जो ट्रायंगल है वह है आइसोस्केल्स ट्रायंगल, जिसे हम कहते हैं समद्विबाहु त्रिभुज। क्या होता है आइसोस्केल्स ट्रायंगल? एक ऐसा ट्रायंगल जिसमें दो साइड्स इक्वल होती हैं, दो साइड्स बराबर होती हैं, उसी ट्रायंगल को हम कहते हैं आइसोस्केल्स ट्रायंगल। जैसे कि इस ट्रायंगल में ए बी जो है और ए सी वह इक्वल है, लेकिन बी सी जो है दूसरी साइड है, तो इसलिए हम कहेंगे कि यह एक आइसोस्केल्स ट्रायंगल होगा। उसी प्रकार हमारा जो तीसरा टाइप है वह है स्केलन ट्रायंगल, जिसे हम कहते हैं विषमबाहु त्रिभुज। क्या होता है विषमबाहु त्रिभुज? एक ऐसा त्रिभुज जिसमें कोई भी साइड इक्वल ना हो, सभी साइड्स अनइक्वल हो, या फिर कहें कि हम नो साइड्स इक्वल, जिसमें सभी साइड्स डिफरेंट डिफरेंट हो। जैसे कि यहाँ पर एक ट्रायंगल है, इसकी एक साइड ए है, दूसरी साइड बी है और तीसरी साइड सी है। इसकी कोई भी साइड इक्वल नहीं है, सभी साइड्स जो है डिफरेंट हैं, तो हम कहेंगे कि यह एक स्केलन ट्रायंगल होगा। यह तो हो गया triangles को साइड्स के बेस पर डिफाइन किया गया था। अब आइए देखते हैं कि triangles को एंगल के बेस पर भी डिफाइन किया गया है। Types of a triangle based on angles, angles के आधार पर ट्रायंगल के प्रकार। तो एंगल्स के आधार पर भी triangles को तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें सबसे पहला आता है एक्यूट एंगल ट्रायंगल। क्या होता है एक्यूट एंगल ट्रायंगल? एक ऐसा ट्रायंगल, एक ऐसा त्रिभुज होता है जिसमें सभी कोण, सभी एंगल जो होते हैं वह 90 डिग्री से कम होते हैं। ऐसे ही ट्रायंगल को हम कहते हैं एक्यूट एंगल ट्रायंगल या फिर न्यून कोण त्रिभुज। यहाँ पर जो ट्रायंगल एबीसी है उसमें सभी एंगल्स 90 डिग्री से कम हैं, तो इसलिए यह एक एक्यूट एंगल ट्रायंगल होगा। दूसरा है हमारा ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल, अधिक कोण त्रिभुज। एक ऐसा त्रिभुज होता है जिसमें एक एंगल जो एक कोण होता है वह 90 डिग्री से बड़ा होता है या फिर कहें ऑब्ट्यूस एंगल होता है, तो ऐसे त्रिभुज को हम कहेंगे ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल।
अगर इस ट्रायंगल एबीसी को देखा जाए तो इस ट्रायंगल एबीसी में जो एंगल बी है वह 90 डिग्री से बड़ा है, इसलिए यह एक ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। अगला है right angle triangle. Right angle triangle तो आप सभी लोगों को पता होगा क्योंकि इसी से पाइथागोरस थ्योरम भी बनी है। क्या होता है राइट एंगल ट्रायंगल? एक ऐसा ट्रायंगल होता है जिसमें एक एंगल, एक कोण जो होता है वह 90 डिग्री का होता है। ऐसे ही ट्रायंगल को हम कहते हैं राइट एंगल ट्रायंगल। अगर आप इस ट्रायंगल को देखेंगे ट्रायंगल एबीसी, तो इस ट्रायंगल में एंगल बी जो है वह 90 डिग्री का है, तो इसलिए यह एक ट्रायंगल होगा राइट एंगल ट्रायंगल, जिसे हम कहते हैं समकोण त्रिभुज। तो triangles के टाइप्स कितने होते हैं? triangles को दो प्रकार से डिवाइड किया गया है, एक तो है साइड्स के आधार पर, दूसरा है एंगल्स के आधार पर। तो साइड्स के आधार पर भी हमने triangles के प्रकार देख लिए और एंगल्स के आधार पर भी हमने triangles के प्रकार देख लीजिए। अब आइए देखते हैं ट्रायंगल की दो मेन प्रॉपर्टीज जो कि है congruency और दूसरी है सिमिलरिटी। सबसे पहला है congruency of a triangle. क्या होता है congruency of a triangle, आइए देखते हैं। अगर दो फिगर्स हैं हमारे पास, हमारे पास अगर दो फिगर्स हैं जिनकी शेप और साइज दोनों सेम है, तो हम कहेंगे कि दोनों जो फिगर्स हैं वह कॉन्ग्रुएंट है। जैसे कि हमने दो triangles लिए हैं, एक ट्रायंगल है ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल है पी क्यू आर। तो अगर ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल पी क्यू आर दोनों फिगर्स की शेप और साइज दोनों ही सेम है, तो हम कहेंगे triangle A B C is congruent to triangle P Q R. और कॉन्ग्रुएंट की जो साइन होती है वह कुछ इस तरह से होती है, दो इक्वल का साइन लगा रहता है और ऊपर कुछ इस तरह का लगा रहता है। तो अगर कोई दो फिगर्स हैं जिनकी शेप सेम है और साइज भी सेम है, तो हम कहेंगे कि दोनों फिगर्स जो हैं वह कॉन्ग्रुएंट है। या फिर कुछ इस तरह से कहें कि दोनों फिगर्स हैं, अगर एक फिगर दूसरे फिगर को पूरी तरह से कवर कर ले, पूरी तरह से ढक ले, तो दोनों जो फिगर्स होंगे वह कॉन्ग्रुएंट होंगे। यह जो चीज़ है ये हमने क्लास नाइन्थ में भी सीखी होगी। कुछ रूल्स भी होते हैं congruency के, जैसे कि पहला रूल था एस ए एस एस, उसी प्रकार दूसरा है एस ए एस। क्या होता है ये रूल्स? अगर हमारे पास दो triangles हैं, दोनों triangles की साइड्स अगर सेम आती हैं, जैसे कि यहाँ पर दो triangles है, एक ट्रायंगल है ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल है पी क्यू आर। अगर इस ट्रायंगल में ए बी जो साइड है वह पी क्यू के इक्वल है, बी सी साइड जो है क्यू आर के इक्वल है, ए सी जो साइड है वह पी आर के इक्वल है, तो हम कहेंगे कि यह दोनों जो ट्रायंगल है वह कॉन्ग्रुएंट है। किस रूल से? एस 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 रूल से। उसी प्रकार जो दूसरा रूल है एस ए एस, अगर किसी ट्रायंगल में दो साइड्स इक्वल आ जाती हैं, दो पेयर साइड्स के इक्वल आ जाते हैं और उनके बीच का जो एंगल है, जो कोण है वह इक्वल आ जाता है, तो जो दोनों triangles होंगे वह एस ए एस से कॉन्ग्रुएंस हो जाएंगे। अगला जो है वह है एंगल साइड एंगल। अगर किसी भी ट्रायंगल में दो एंगल्स इक्वल आ जाते हैं और उनके बीच की जो साइड है वह इक्वल आ जाती है, तो दोनों triangles कॉन्ग्रुएंट होंगे। और लास्ट है हमारा R H S. R H S क्या होता है? अगर हमारे पास दो triangles हैं, जैसे कि एक ट्रायंगल ये है और दूसरा ट्रायंगल ये है, अगर दोनों triangles में एक एंगल 90 डिग्री का हो, इन दोनों triangles में यह एंगल 90 डिग्री का है, और एक जो हाइपोटेनियस है, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में एक हाइपोटेनियस होती है, और अगर दोनों triangles में वह जो हाइपोटेनियस है वह इक्वल हो और हाइपोटेनियस और एक एंगल के अलावा भी एक साइड इक्वल हो, तो हम कहेंगे कि दोनों जो triangles हैं वह कॉन्ग्रुएंट है आर एच एस से। तो यही थी congruency और congruency के कुछ रूल्स। सिमिलरिटी हम अगले वीडियो में देखेंगे, क्योंकि जो क्लास टेंथ का मैथ है, जिस क्लास टेंथ triangles में हमें सिमिलरिटी ही पढ़नी है। तो अगले वीडियो में हम जानेंगे कि सिमिलरिटी ऑफ अ ट्रायंगल क्या होता है और एक्सरसाइज 6.1 के सभी क्वेश्चंस को भी करने वाले हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।